हेलो फ्रेंड्स, ये है बिल्कुल सही पहचाना, ये है करौंदा, या इसे कैनबेरी भी कहते हैं। तो इसे साइड डिश की तरह खा सकते हैं या आप इसे मुख्य सब्जी के रूप में भी खा सकते हैं। ये थोड़ा सा खट्टा और तीखा सा होता है। दोस्तों, ये बड़ा ही स्वादिष्ट लगता है। मोस्टली ये जो करौंदे होते हैं ये बरसात के दिनों में आते हैं। इसे आप पराठा, पूड़ी, रोटी, दाल चावल या किसी भी पकौड़े के साथ में आप इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए आइए बनाना देखते हैं कि किस तरह से इसे बनाया जाता है। इसमें मैं कुछ टिप्स और ट्रिक्स भी दूंगी जिसे फॉलो करेंगे तो आपका भी ये करौंदे और हरी मिर्च का ये जो सब्जी है बहुत ही बढ़िया बनने वाली है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर लिए हैं करौंदे। यहाँ पे मैंने डेढ़ सौ ग्राम करीब करौंदे लिए हैं और पचास ग्राम मिर्ची ली है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप सौ ग्राम तक भी मिर्ची कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने पतली वाली हरी मिर्च ली है, आप चाहे तो यहाँ पर मोटी वाली हरी मिर्च भी ले सकते हैं अगर कम कड़वा पसंद है, क्योंकि मोटी वाली जो हरी मिर्च होती है वो कड़वी कम होती है। सबसे पहले आप करौंदे को अच्छे से वॉश कर लीजिए और एक सूखे कपड़े से इसे अच्छे से पोंछ लीजिए ताकि इसमें पानी ना रहे। फिर उसके साथ में इसे बीच से हम कट करेंगे। कट करने के बाद में आप इसमें देख लीजिए, या तो फिर अगर बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े करौंदे हैं तो उसके बीजे थोड़े हार्ड हो जाते हैं। अगर आपने इस तरह के छोटे करौंदे लिए हैं तो इनके बीजे सॉफ्ट होते हैं। आप अगर चाहे, अगर देख लीजिए अपने हिसाब से, अगर इसमें ज़्यादा हार्ड आपको बीजे लग रहे हैं तो इसे रिमूव कर दीजिए, अदरवाइज, अदरवाइज़ आप इसे रहने भी दीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। उसी के साथ ही मैं आपको हरी मिर्च भी बताती हूँ। ये हरी मिर्च को आप चाहे तो इस तरह से लंबा लंबा बीच से कट कर लीजिए या इसके दो टुकड़े कर लेंगे। अगर आप थोड़ा सा और छोटा करना चाहते हैं तो इसके दो पीसेस और कर लीजिए। इस तरह से हम हरी मिर्च को भी सारी कट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक frying pan लिया है। उस पैन में मैंने यहाँ पर करीबन पाँच से छः चम्मच करीब आ, मतलब कि तेल डाला है। मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल डाला है। आप चाहे तो इसे मस्टर्ड ऑयल में भी बना सकते हैं। दोस्तों, मस्टर्ड ऑयल में इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पर ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने दीजिए। चेक कर लेते हैं, तेल हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए। इस पर कढ़ाई के ऊपर थोड़ा सा हाथ ऐसे दूर से रख करके देखिए, देखिए अगर इसमें हीट आ रही है मतलब तेल गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे सबसे पहले जीरा। जीरा जो है एक चम्मच करीब इसमें हम जीरा डालेंगे। साथ में ही और यहाँ पर वन फोर्थ स्पून हमने यहाँ पर सौंफ डाली है और वन फोर्थ स्पून हमने हींग डाली। हींग अच्छी वाली लीजिएगा, हींग का स्वाद बहुत अच्छा आता है इसमें। और वन फोर्थ स्पून हमारे पास अजवाइन है। इन सारी चीज़ों को चटकने तक की अच्छे से पका लीजिए ऑयल में। जब ये हल्की हल्की सुनहरी सी भुन जाएंगी तब इसमें जो आपने कटे हुए ये करौंदे लिए थे इस करौंदे को इसमें डाल दीजिए और साथ में ही जो आपने हरी मिर्च ली थी हरी मिर्च को भी इसी में हम ऐड कर देंगे। ये देखिए, हरी मिर्च को आप चाहे तो छोटा और भी कर सकते हैं या आप जितने मतलब या छोटा कर सकते हैं या बड़ा, जैसा आपका अपना टेस्ट हो उस अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि मसाले में अच्छे से कोट हो जाए।
ये देखिए अच्छे से मिक्स हो रहा है। दोस्तों वाकई में ये इतनी जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। यहाँ पर उसी के साथ ही मैंने यहाँ पर एक चम्मच करीब हल्दी डाली है। हल्दी आप चाहे तो उसके जब आपने ऑयल भूना था तभी डाल सकते हैं या फिर बाद में भी डाल सकते हैं। साथ में एक चम्मच धनिया पाउडर भी डाला है। इसे ढककर मैंने दो मिनट के लिए रख दिया था। देखिए सिर्फ दो मिनट ही रखा और देखिए बस थोड़ा सा बस ये गल जाए, इसे बिल्कुल एकदम पकाना नहीं है, हल्का सा बस गल जाएगा तो तभी आपको इसे आँच से नीचे उतार लेना है। देखिए इस तरह आप कलछी की हेल्प से इसे दबा कर देखिए, अगर ये दब रहा है इसका मतलब आपके करौंदे पक गए हैं। और इसी के बाद में थोड़ा सा हम यहाँ पर गरम मसाला भी डाल देंगे वन फोर्थ स्पून करीब। और यहाँ पर मैं वन फोर्थ स्पून यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ कलर के लिए, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। और इसे आप चाहे तो आप एक स्पून की हेल्प से भी इसे चेक कर लीजिए इस तरह से। इस एक स्पून में लेकर दूसरे स्पून से दबाते हुए आप चेक करिए, देखिए दब रहा है, इसका मतलब अब ये सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। अब इसे आप बस दो मिनट के लिए ऐसे इसे हल्का हल्का सा बस फ्राई कर लीजिए, ताकि जो भी इसमें पानी वगैरह है, मॉइस्चर है, वो सारा उड़ चुका है वैसे पहले भी। और इन सारी चीज़ों को अब हम पक गया। अब हमने यहाँ पर गैस को ऑफ़ कर दिया है। गैस को ऑफ़ करते हुए अब इसे हम नीचे गैस से नीचे रख लेंगे। दोस्तों ये खाने में बड़ा ही स्वादिष्ट लगता है, क्योंकि करौंदे का टेस्ट होता है खट्टा खट्टा और जो हरी मिर्च है ये एकदम तीखी, तो दोनों का कॉम्बिनेशन बड़ा ही मस्त लगता है। आप एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा, बरसात के मौसम में तो अब ये ईज़िली मिल जाता है। और एक बार दाल चावल के साथ भी खा के देखेंगे तो बोलेंगे वाह क्या टेस्ट है। तो इस इसमें विटामिन सी भी अच्छी मात्रा में होता है, क्योंकि मिर्ची और करौंदे दोनों में विटामिन सी होता है, इसलिए आप लोग इसे ज़रूर एक बार बनाइएगा। और अब इसे नीचे हम गैस से उतार लेंगे और इसे अब कांच के बर्तन में पूरा भर के रख लेंगे, पूरा पोर कर लीजिए। ये अचार को आप फ्रिज में बना करके रख दीजिए और महीने भर तक इसे आप आराम से एंजॉय कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। जब कभी भी आप खाना बनाएं, कभी चटनी नहीं बन पाई तो आप उसकी जगह पे इसे निकाल सकते हैं फ्रिज से और इसे फटाफट से सर्व भी कर सकते हैं। तो दोस्तों होप है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमें कमेंट कीजिए कि आप न्यू वीडियो और कौन सी देखना चाहते हैं। तो तब तक के लिए have a nice day, thank you.